Hello and welcome, मैं हूं शिवानी और आप देख रहे हैं News World India का सबसे स्पेशल प्रोग्राम बॉलीवुड गपशप। अगर आप भी जानना चाहते हैं टीवी और सीरियल्स की दुनिया का ताज़ा हाल, तो फिर देर किस बात की, चलिए करते हैं शुरुआत बॉलीवुड की ताज़ा खबरों के साथ। किसी ने सच ही कहा है, घर जो है सिर्फ चार दीवारी से नहीं बनता बल्कि घर वालों से बनता है, और घर वालों में जो प्यार होता है ना, बस उसी से बनता है घर। लेकिन घर में अगर झिकझिक होती रहे तो यकीन मानिए वो घर नहीं, एक आफत लगने लगता है। और कुछ ऐसा ही हो रहा है सीरियल अनुपमा में। जी हाँ, पहले तो काव्या थी अनुपमा के जीवन में जहर घोलने के लिए, और अब लीजिए अपनी बेटी ही अपनी माँ के खिलाफ हो जाए तो बेचारी अनुपमा क्या करे। अनुपमा मम्मी से अब अनुपमा जी हो गई है। अब पाखी अपनी माँ का चेहरा भी नहीं देखना चाहती। भला कोई बेटी अपनी माँ के लिए इतने कड़वे शब्द कैसे बोल सकती है? पाखी की परवरिश अनुपमा ने तो ऐसे नहीं की थी। अब हम सब जानते हैं कि पाखी पाखी के सर पर इन दिनों काव्या का भूत सवार है, क्योंकि काव्या ने अपने माया जाल में पाखी को फंसा जो लिया है, और पाखी तो जैसे सब कुछ भूलकर काव्या के नाम की माला जप रही है। और काव्या के संगत में रहकर वो इतनी बदतमीज हो गई है कि सबसे जुबान लड़ा रही है, बार बार अपनी माँ की बेइज्जती कर रही है। अब पाखी का डांस कंपटीशन है तो ऐसे में अनुपमा अपनी बेटी के लिए कुछ करना चाहती है। पाखी की तैयारी बिल्कुल नहीं है और पाखी को यही सब अच्छा नहीं लग रहा है, जिसको लेकर घर में बवाल हो रहा है। अब पहले तोशु आया और इसने अपनी भड़ास निकाली कि दिन रात घर में चिक चिक चलती रहती है, जब देखो तब झगड़ा, जब देखो तब कलेश। अब ये बात चल ही रही थी कि पीछे से वनराज भी आ गया और वनराज भी शुरू हो गया कि क्या लगा रखा है इन औरतों ने। अब बात जब औरतों की हुई तो भला महिला मंडल ये कैसे सहन कर लेगी। तो लीजिए भाई, अनुपमा और काव्या दोनों शुरू हो गई। उसके बाद वनराज ने जब अपनी शुरू की तो भाई उसने किसी की नहीं सुनी। इन शॉर्ट कहे तो अब महाभारत खत्म हो गया। अब पाखी का इस डांस फंक्शन को देखने अनुपमा नहीं जाएगी, लेकिन हाँ इतना जरूर कहेंगे कि बात जो बात कह रही हैं वो एकदम सही कह रही हैं। पाखी की बदतमीजी बढ़ती जा रही है, अगर उसे कंट्रोल नहीं किया गया तो वो दिन दूर नहीं जब वो अपने माँ बाप को चप्पल दिखाएगी।
जिनको देखकर धड़कता है फैंस का दिल, जिनका एक ठुमका सारा बाजार लूट लेता है, जिनकी एक मुस्कुराहट पर उनके चाहने वालों का दिल पिघल जाता है। अब तो समझ ही गए होंगे आप कि हम बात कर रहे हैं खूबसूरत, टैलेंटेड और बेहद popular one and only Madhuri Dixit की। जी हाँ, शायद ही कोई होगा जो माधुरी की अदाओं का दीवाना नहीं होगा। और यही वजह है कि माधुरी के किसी भी एक पोस्ट को वायरल होने में जरा भी वक्त नहीं लगता। अब हाल ही में एक्ट्रेस ने सोशल मीडिया पर एक फोटो पोस्ट की, जिसके बाद उनका ये खूबसूरत पोस्ट फैंस के बीच काफी वायरल होने लगा। अब देखिए माधुरी की ये खूबसूरत तस्वीर हमारी इस खास रिपोर्ट में। बॉलीवुड में माधुरी दीक्षित को धक धक गर्ल के नाम से जाना जाता है। नब्बे के दौर से लेकर आज तक माधुरी दीक्षित अपनी जबरदस्त एक्टिंग से दर्शकों के दिलों पर राज कर रही हैं। उनकी हर एक अदा पर उनके फैंस मर मिटते हैं। जब भी पर्दे पर वो आती हैं तो देखने वाले अपना दिल थाम लेते हैं, क्योंकि माधुरी दीक्षित अपनी स्माइल, एक्टिंग और अलग-अलग अंदाज से हर किसी का दिल चुरा लेती हैं। डांस और एक्टिंग के साथ साथ माधुरी दीक्षित सोशल मीडिया पर अपने फैंस के लिए बहुत फेमस है। वो जो भी पहनती हैं वाकई में उसमें वो कमाल लगती हैं। अब हाल ही में माधुरी ने सोशल मीडिया पर एक बहुत खूबसूरत तस्वीर शेयर की है। माधुरी दीक्षित की खूबसूरती को देखने के बाद उनकी उम्र का अंदाजा लगाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि उनके हर अंदाज में कुछ खास बात है। सोशल मीडिया पर माधुरी दीक्षित की एक बहुत अच्छी और लंबी फैंस लिस्ट है। वैसे तो माधुरी दीक्षित आए दिन अपने सेट पर मस्ती करते या फिर अपने लुक को, तस्वीरों को फैंस के साथ शेयर करते रहती हैं, जिन्हें लोग बहुत पसंद करते हैं। हाल ही में उनका लुक देखकर सोशल मीडिया पर लोग उनकी तारीफ करने से नहीं थक रहे। माधुरी दीक्षित ने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी एक पुरानी तस्वीर शेयर की है। इस तस्वीर में धक धक girl Madhuri Dixit off shoulder blue और व्हाइट प्रिंटेड मैक्सी में पोज देते हुए नजर आ रही हैं। पिक्चर में माधुरी ने आंखों पर सनग्लास लगाया हुआ है और बहुत ही कम मेकअप लिया हुआ है। उनकी इस तस्वीर पर जो चार चांद लगा रही है वो है उनकी प्यारी सी मुस्कुराहट। इस तस्वीर के साथ ही माधुरी दीक्षित ने अपने संघर्ष के दिनों को याद किया। उन्होंने इस तस्वीर के साथ कैप्शन देते हुए लिखा, मैं उन सभी संघर्षों के लिए शुक्रगुजार हूँ क्योंकि मैं आज जो कुछ भी हूँ जिंदगी में उन्हीं संघर्षों के दम पर हूँ। माधुरी की इस तस्वीर के प्रशंसक सोशल मीडिया पर जमकर तारीफ कर रहे हैं। माधुरी दीक्षित की इस खूबसूरत तस्वीर को देखने के बाद फैंस खुद को उनकी तारीफ करने से रोक नहीं पाए। किसी यूजर ने दिल वाले इमोजी के साथ स्माइली भेजी तो किसी यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा, बहुत ही खूबसूरत तस्वीर। दूसरे यूजर ने लिखा, आप सबसे बेस्ट हो। इस तस्वीर पर अब तक कुल छह लाख से अधिक लाइक्स आ चुके हैं। प्रोजेक्ट्स की बात करें तो वो इन दिनों dance reality show dance Deewane को जज कर रही हैं। इसके अलावा माधुरी दीक्षित ने करण जौहर की वेब सीरीज the heroine से ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर कदम रखा है। रिपोर्ट्स के अनुसार अपनी सीरीज के लिए उन्होंने अच्छी खासी फीस भी ली है।
कॉमेडी टीवी शोज पसंद करने वाला शायद ही कोई ऐसा हो जो गुत्थी, रिंकू भाभी और डॉक्टर मशहूर गुलाटी का नाम शायद नहीं जानता है। जी हाँ, कॉमेडी के महानायक है सुनील ग्रोवर। फैंस के बीच पॉपुलर कॉमेडियन सुनील ग्रोवर की पहचान उनका ये कैरेक्टर ही है। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल और the Kapil Sharma show के ऐसे किरदार ने उन्हें रातों रात पॉपुलैरिटी दिला दी थी और आज उन्हें सब इसी अवतार की वजह से पसंद भी करते हैं। आज सुनील अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं और ये रिपोर्ट सुनील के फैंस के लिए बेहद खास है। तो फिर देखिए हमारी ये सुनील स्पेशल रिपोर्ट।
नाराजगी कागजी सारी तेरी, सोहणिया सुन ले मेरी।
अरे अंकल, मशहूर कॉमेडियन सुनील ग्रोवर तीन अगस्त यानी कि आज अपना जन्मदिन मना रहे हैं। कभी गुत्थी बनकर, कभी डॉक्टर मशहूर गुलाटी, तो कभी संतोष भाभी बनकर हर बार उन्होंने फैंस का दिल जीता और उनका मनोरंजन किया है। टीवी से लेकर बॉलीवुड तक का सफर तय करने वाले सुनील ग्रोवर की राह इतनी आसान नहीं थी। शुरुआती दौर में सुनील ग्रोवर को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सुनील ग्रोवर की पहली कमाई सिर्फ पाँच सौ रुपये थी। जी हाँ, सिर्फ पाँच सौ रुपये की कमाई से लेकर आज तक का ये सफ़र सुनील ने तय किया और इसका खुलासा खुद सुनील ग्रोवर ने ही किया था। आपको बता दें कि सुनील का जन्म तीन अगस्त उन्नीस सौ सतहत्तर को हरियाणा के एक छोटे से गांव में हुआ था। उन्हें बचपन में फिल्में देखने का बहुत शौक था। वो अमिताभ बच्चन और शाहरुख खान की फिल्में देखकर उनकी तरह बनने का सपना देखते थे। कहा यह भी जाता है कि जब सुनील नौवीं क्लास में थे तब उनके पापा उन्हें तबला बजाना सीखने के लिए भेजने लगे। वहीं जब सुनील बड़े हुए तो फिल्म थिएटर में काम करना चाहते थे। सुनील ग्रोवर ने एक बार अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी निजी जिंदगी से जुड़ा एक किस्सा शेयर किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था, मैं हमेशा से एक्टिंग और लोगों का मनोरंजन करने में काफ़ी अच्छा था। मुझे याद है कि जब मैं बारहवीं क्लास में था तब मैंने ड्रामा प्रतियोगिता में भाग लिया था, जिसे देखकर वहां आए चीफ गेस्ट ने मुझसे ये कहा था कि मुझे इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए क्योंकि ये दूसरों के साथ अन्याय होगा। इसके बाद मैंने थिएटर की ट्रेनिंग ली और मैं मुंबई आ गया, लेकिन कुछ महीने तक मैंने सिर्फ पार्टी की। मैंने अपनी बचत के पैसे लगाकर पॉश एरिया में घर रेंट पर लिया। मैं उस वक्त सिर्फ पाँच सौ रुपये कमाता था, लेकिन मुझे यकीन था कि मैं जल्द ही सक्सेसफुल बन जाऊंगा। कॉमेडी टीवी शोज पसंद करने वाला शायद ही ऐसा कोई हो जो गुत्थी, रिंकू भाभी और डॉक्टर मशहूर गुलाटी के नाम से परिचित ना हो। कॉमेडियन सुनील ग्रोवर की पहचान ये कैरेक्टर है। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल और the Kapil Sharma show के इसी किरदार ने उन्हें रातों रात पॉपुलैरिटी दी थी, लेकिन अब कॉमेडी से हटकर सुनील कुछ अलग किरदारों में भी हाथ आजमा रहे हैं।
चलिए हम आपको बताते हैं सुनील ग्रोवर की लाइफ के कुछ चुनिंदा फैक्ट्स। पंजाब यूनिवर्सिटी के थिएटर विभाग से पी जी करने के बाद सुनील एक्टिंग में किस्मत आजमाने मुंबई आए थे। टीवी से जुड़ने से पहले सुनील दिल्ली के रेडियो स्टेशन रेडियो मिर्ची में काम कर चुके हैं। उन्होंने रेडियो मिर्ची के लिए उनकी पॉपुलर सीरीज हंसी के फव्वारे को होस्ट किया था, जिसमें उनके कैरेक्टर का नाम था सुदर्शन। सुदर्शन को बेहुदा जोक्स को फनी तरीके से पेश करने के लिए जाना जाता था। वहीं सुनील ने अपना फिल्म डेब्यू फिल्म प्यार तो होना ही था से किया था। उनका टैलेंट मशहूर कॉमेडियन जसपाल भट्टी ने पहचाना, जिसके बाद सुनील को कई शोज के ऑफर मिलने लगे। सुनील के सबसे फेमस किरदार गुत्थी के पीछे भी दिलचस्प कहानी है। दरअसल सुनील को इसकी इंस्पिरेशन अपने कॉलेज की एक क्लासमेट से मिली थी। क्लासमेट से इंस्पायर होकर सुनील ने गुत्थी के किरदार को जिया और सफलता की सीढ़ियां चढ़ते गए। सुनील के मुताबिक वो कहीं भी परफॉर्म करने से पहले अपने सारे जोक बीवी आरती को सुनाते हैं। अगर वो हंस पड़ी तो सुनील उन जोक्स पर परफॉर्म करते हैं और अगर वो नहीं हंसी तो समझ लेते हैं कि वो जोक ऑडियंस के सामने नहीं चलेगा। सुनील की वाइफ आरती पेशे से इंटीरियर डिजाइनर हैं और दोनों का एक बेटा भी है। ये चांद सा रोशन चेहरा, बालों का रंग सुनहरा, ये मैं नहीं, ये तो विराट गा रहे हैं अपने अनुष्का के लिए। जी हाँ, बॉलीवुड के फेमस लवली कपल्स में से एक है विरुष्का की जोड़ी। दोनों सोशल मीडिया पर साथ में कई पिक्चर्स पोस्ट करते हैं तो वो आग की तरह फैंस के बीच वायरल होने लगती है। दोनों की केमिस्ट्री काफी पसंद की जाती है। अब हाल ही में दोनों की एक एड की वीडियो वायरल हो रही है जिसमें दोनों की जोड़ी काफी जम रही है। तो चलिए आपकी एक्साइटमेंट को खत्म करते हुए दिखाते हैं विरुष्का की ये जबरदस्त वीडियो इस रिपोर्ट में। मनोरंजन और क्रिकेट जगत के सबसे खूबसूरत कपल में से एक अनुष्का और विराट अक्सर किसी न किसी बात को लेकर चर्चा में बने रहते हैं। दोनों की डेटिंग से लेकर परियों की कहानी जैसे लगने वाली शादी तक सब कुछ उनके फैंस को काफ़ी पसंद आता है। वहीं ये जोड़ी हमेशा अपने नए और अनोखे वीडियो से बार बार दर्शकों का दिल जीत लेती है। अनुष्का शर्मा वामिका को जन्म देने के बाद से अभी बॉलीवुड से कुछ वक्त दूर रही हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि विराट कोहली के अंदर पूरे बॉलीवुड के गुण आ गए हैं। जी हाँ, लक्स साबुन के इस प्रमोशनल एड का पंच लाइन चांद सा रोशन चेहरा है। विराट और अनुष्का इस एड में इसी गाने पर डांस करते दिखाई दे रहे हैं। विराट ने इस वीडियो को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर करते हुए गाने के बोल से अनुष्का की तारीफ भी की है। वहीं विराट और अनुष्का के इस एड को उनके फैंस बेहद पसंद कर रहे हैं। आपको बता दें कि विराट अनुष्का इससे पहले भी प्रमोशनल एड में साथ काम कर चुके हैं। हालांकि दोनों को वीडियो में एक साथ डांस करते हुए देखकर फैंस बेहद खुश हो रहे हैं। विराट अनुष्का के फैंस उनकी इस वीडियो पर दिल खोलकर प्यार लुटाते दिख रहे हैं।
विराट कोहली बाकी क्रिकेटर्स की तुलना में विज्ञापन ज़्यादा सहजता से कर लेते हैं। वहीं जब पर्दे पर अनुष्का साथ हो तो विराट के अंदर एक अलग ही जोश छा जाता है। हाल ही में विराट कोहली ने अपने इंस्टाग्राम पर इस वीडियो को शेयर किया है, जिसमें अनुष्का के साथ शम्मी कपूर मोड में डांस करते नजर आ रहे हैं। दरअसल लक्स साबुन के इस एड में वीडियो में अनुष्का बाथटब से नहाकर तैयार होकर कमरे में आती हैं, जहां विराट कोहली सूट बूट पहने उनका इंतजार कर रहे हैं। वहीं अनुष्का को देखकर विराट बस देखते ही रह जाते हैं। इस पर अनुष्का पूछती हैं, क्या देख रहे हो? तो विराट शम्मी कपूर की स्टाइल में गाना गाने लगते हैं, ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा। और फिर विराट और अनुष्का साथ में डांस करने लगते हैं। इस एड में भी अनुष्का और विराट की केमिस्ट्री काफ़ी शानदार लग रही है। ये बात तो सब जानते हैं कि विराट और अनुष्का विज्ञापन में कितने कमाल लगते हैं। दोनों की पहली मुलाकात भी एक शैम्पू के एड के दौरान हुई थी और वहीं से दोनों के प्यार की शुरुआत हुई थी। इसके बाद मान्यवर के एड में दोनों का प्यार खुले तौर पर सामने आ गया था। अब एक बेटी के माता-पिता बन जाने के बाद भी अनुष्का और विराट किसी कॉलेज कपल की तरह लग रहे हैं। वहीं विराट जिस कॉन्फिडेंस के साथ डांस करते नजर आ रहे हैं, उससे तो यही लग रहा है कि बॉलीवुड में वो एंट्री ले सकते हैं। विराट इंडियन क्रिकेट टीम के हैंडसम खिलाड़ियों में से एक है, जिनकी फीमेल फैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है। भले ही विराट अनुष्का के पति बन गए हों, लेकिन आज भी लड़कियां उन पर जान छिड़कती हैं। अगर बात करें अनुष्का शर्मा की, तो वो साल दो हज़ार अठारह से ब्रेक पर हैं। अनुष्का आखिरी बार शाहरुख और कटरीना के साथ फिल्म जीरो में नजर आई थी। ये फिल्म पर्दे पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी, लेकिन इसके बाद अनुष्का ने ब्रेक लेकर अपने परिवार पर ध्यान दिया। वहीं अब बेटी के जन्म के बाद अनुष्का एक बार फिर से कमबैक के लिए तैयार है। अच्छा चलिए अब एक पहेली का जवाब दीजिए। उसे एक्टर कहो या सिंगर, कॉमेडियन कहो या फिर एंकर, बताओ बताओ कौन है वो? अ, नहीं समझे? चलिए हम बताते हैं कौन है वो। हम बात कर रहे हैं मनीष पॉल की। जी हाँ, हर फील्ड में खुद को फिट करने वाले एक्टर मनीष पॉल आज अपना हैप्पी बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज उनके स्पेशल डे पर पेश है ये स्पेशल रिपोर्ट। चाहे आप एक्टर कहिए, होस्ट कहिए, कॉमेडियन कहिए या सिंगर कहिए, मनीष पॉल की पहचान तो कई सारे हैं, लेकिन वो खुद को सिर्फ एक एंटरटेनर ही कहलाना पसंद करते हैं। मनीष पॉल के पास फैंस की लंबी कतार है। वो एक ऐसी शख्सियत हैं जिस भी फॉर्मेट में काम करे, लोग उनके हर रूप को प्यार करते हैं। टीवी इंडस्ट्री में आज वो एक बड़ा नाम बन चुके हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं एक वक्त ऐसा भी था जब उनके पास काम नहीं था और मनीष घर में रहकर मेड का काम करते थे। ये वक्त उनके लिए स्ट्रगल का था जब वो इंडस्ट्री में अपना नाम बनाने की कोशिश कर रहे थे। बता दें कि मनीष पॉल का जन्म तीन अगस्त को दिल्ली के मालवीय नगर में हुआ था। उन्होंने ए पी जे पब्लिक स्कूल से पढ़ाई की और इसके बाद कॉलेज ऑफ इमिग्रेशन स्टडीज से ग्रेजुएशन किया।
मनीष को स्कूलिंग के दौरान ही होस्टिंग और एक्टिंग का बहुत शौक था। कहते हैं कि जब स्कूल में कई बार टैप या प्रॉब्लम हो जाती थी तो उन्हें ही स्टेज को संभालने की जिम्मेदारी मिलती थी। उस वक्त शायद ही उन्होंने सोचा होगा कि एक दिन यही काम उनको बड़ा नाम हासिल कराएगा। कॉलेज की पढ़ाई खत्म कर मनीष मुंबई में अपनी दादी के पास आ गए। वहीं शुरुआती दिनों में उन्हें काफी स्ट्रगल भी करना पड़ा था। मनीष टीवी सीरियल में काम करना चाहते थे, लेकिन उन्हें रेडियो में काम करने का मौका मिला और वो आर जे बन गए। इसके बाद उन्होंने टीवी की ओर अपना कदम बढ़ाया। उन्होंने छूना है आसमान और घोस्ट जैसी कई टीवी शोज किए। इसके बाद उन्होंने बड़े पर्दे पर रुख किया। मनीष मनीष ने तीस मार खान, ए बी सी डी जैसी फिल्में में काम किया और मिकी वायरस में उन्हें लीड रोल मिला। मनीष ने हर फॉर्मेट में काम किया, लेकिन उनको पहचान मिली तो शो होस्टिंग से। मनीष जब भी स्टेज पर जाते हैं समा बांध देते हैं। उन्होंने कई अवार्ड फंक्शन और स्टार नाइट्स को भी होस्ट किया है। वहीं मनीष ने संयुक्ता से शादी की है, जो कि पेशे से टीचर हैं। टीवी इंडस्ट्री में मनीष अब बड़ा नाम कमा चुके हैं, लेकिन एक वक्त वो भी था जब उनके पास काम नहीं था। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि स्ट्रगल के दौरान उनकी पत्नी ने उनका काफी सहयोग किया था। पत्नी घर चलाने के लिए नौकरी करने जाती थी और इस दौरान वो घर में मेड का काम करते थे। उन्होंने कहा कि वो घर में खाना बनाने से लेकर साफ सफाई, कपड़े धोने और बर्तन साफ करने जैसे सारे काम किया करते थे और ये वक्त उनके लिए काफी फ्रस्ट्रेटिंग भी था। मनीष पॉल का कहना है कि इससे वो कभी डिप्रेस नहीं हुए। इस दौरान उन्होंने कई फिल्में देखी। उन्होंने कहा कि जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, लेकिन हमें अपनी कोशिश करते रहना चाहिए। दिन शगना दा चढ़िया ओ सखिया, ये गाना हम नहीं बल्कि बोनी कपूर और श्रीदेवी की लाडली जाह्नवी कपूर गा रही हैं। अरे क्योंकि अब बाबुल की बेटी बड़ी जो हो गई है और शादी को तैयार हो गई है। जी हाँ, हाल ही में एक्ट्रेस ने अपनी कुछ गॉर्जियस तस्वीरें शेयर की हैं जिसमें वो दुल्हन के लिबास में नजर आ रही हैं। तो देखिए इस खास रिपोर्ट में प्यारी दुल्हन की खूबसूरत तस्वीरें।
न प्रियंका निक की तरह राजस्थान के रॉयल पैलेस में शाही शादी, न विराट अनुष्का की तरह इटली की खूबसूरत वादियों में डेस्टिनेशन वेडिंग और न ही दीपिका रणवीर की तरह दिल्ली से मुंबई तक कई रिसेप्शन पार्टियां। श्रीदेवी और बोनी कपूर की लाडली जाह्नवी कपूर ने अपनी शादी को लेकर ऐसा प्लान बनाया है जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाइएगा।
बॉलीवुड में फिल्म धड़क से डेब्यू करने वाली जाह्नवी कपूर को इंडस्ट्री में आए अभी तीन साल ही हुए हैं, लेकिन अब वो हिंदी सिनेमा का एक चर्चित चेहरा बन चुकी हैं। धड़क, रूही और गुंजन सक्सेना जैसी फिल्में करके उन्होंने दिखा दिया कि उनके अंदर अभिनय की कितनी क्षमता है। हर फिल्म के साथ उनकी एक्टिंग में निखार आ रहा है। वहीं जाह्नवी कपूर के करियर की ये तो बस शुरुआत है, लेकिन उन्होंने अपनी शादी को लेकर अभी से पूरी तैयारी कर ली है। जी हाँ, पिकॉक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि वो अपनी कैसी शादी चाहती हैं। जाह्नवी ने अपना पूरा वेडिंग प्लान तैयार करके रखा है। इंटरव्यू में जब उनसे बैचलर पार्टी के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि वो ये पार्टी क्रापी में या यॉट पर करना चाहेंगी। वो अपनी शादी की सारी रस्में तिरुपति में करना चाहती हैं और जहां तक मेहंदी और संगीत सेरेमनी का सवाल है तो ये फंक्शन वो मलायपुर में श्रीदेवी के पैतृक घर में करना चाहती हैं। वहीं जब उनसे रिसेप्शन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, क्या ये ज़रूरी होता है? जाह्नवी अपनी शादी में मनीष मल्होत्रा का डिज़ाइन किया कोई हैवी लहंगा पहनने के बजाय कांजीवरम या पट्टू पाड़वाई साड़ी पहनना पसंद करेंगी। वहीं जाह्नवी से जब शादी की थीम को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने भी अपनी मां दिवंगत अभिनेत्री श्रीदेवी की पसंद के फूलों का जिक्र किया। जाह्नवी ने कहा कि शादी की सजावट मोगरा के फूलों और मोमबत्तियों से की जानी चाहिए। शादी का पूरा फंक्शन दो दिन में ही खत्म होना चाहिए। वहीं उनकी शादी की सारी तैयारियां उनकी बहन अंशुला देखेंगी। अगर पापा बोनी कपूर और खुशी इमोशनल हुए तो उन्हें संभाल सकती है। वर्क फ्रंट की बात करें तो जाह्नवी कपूर इन दिनों करण जौहर की फिल्म दोस्ताना टू में नजर आएंगी। इस फिल्म में पहले उनके साथ कार्तिक आर्यन काम कर रहे थे, लेकिन बाद में करण ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया।
देखिए, फिल्म जगत एक ऐसी जगह है जहां आप दिन नए आए रिश्ते बनते हैं और टूटने की खबर आती है। कई ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने एक या दो फिल्मों में साथ काम किया और इनके बीच प्यार पनपने लगा। कई सितारों के प्यार को मंजिल मिली तो किसी का हाथ और साथ बीच में ही छूट गया। बॉलीवुड और टेलीविजन में कई कलाकार ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने प्यार को दुनिया भर के सामने स्वीकार भी किया। किसी किसी के रिश्ते को तो शादी के मुकाम तक पहुंचने के बाद उनका रिश्ता टूट गया।
बॉलीवुड में कई ऐसे कलाकार हैं जिनका प्यार शुरू में तो परवान चढ़ा, दुनिया के सामने उन्होंने अपने प्यार को कबूल किया और सगाई के बंधन में बंध गए, लेकिन शादी के मंडप तक पहुंचने से पहले कई ऐसे कलाकार हैं जिनका रिश्ता टूट गया। इनकी जिंदगी में एक ऐसी राह आई, किसी कारण की वजह से इनका रिश्ता टूट गया।
आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे ही सितारों के बारे में जिनका प्यार परवान तो चढ़ा, सगाई भी हुई, लेकिन शादी तक बात नहीं पहुंची। रवीना टंडन और अक्षय कुमार एक समय पर सबसे अधिक चर्चित जोड़ी थी। इनकी जोड़ी प्रशंसकों को भी पसंद आती थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों ने लगभग तीन साल तक एक दूसरे को डेट किया था। आपको बता दें कि रवीना टंडन ने खुद एक बातचीत के दौरान इस बात का खुलासा भी किया था कि उन्होंने अक्षय के साथ एक मंदिर में बिना किसी को बताए सगाई कर ली थी, लेकिन इनके करियर को कोई नुकसान नहीं हो, इसकी वजह से उन्होंने अपनी सगाई की बात हर किसी से छुपा कर रखी। लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो अक्षय की दूसरी अभिनेत्रियों के साथ बढ़ती नज़दीकियों को देखकर रवीना ने उनके साथ अपनी सगाई तोड़ दी। करण सिंह ग्रोवर वो एक्टर हैं जो अपनी फिल्मों के साथ साथ अपनी निजी जिंदगी को लेकर खूब चर्चा में रहते हैं। आपको बता दें कि करण सिंह ग्रोवर और बरखा बिष्ट की मुलाकात कितनी मस्त है जिंदगी के सेट पर हुई थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस शो की शूटिंग के दौरान ये दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ गए थे। एक दूसरे को डेट करने के बाद इन दोनों ने सगाई करने का फैसला लिया। रिपोर्ट्स की माने तो साल दो हज़ार चार में दोनों ने सगाई भी कर ली, लेकिन इसके बाद इन दोनों का रिश्ता ज्यादा लंबा नहीं चला और दोनों साल दो हज़ार छह में अलग भी हो गए। बताया ये जाता है कि करण को बरखा का चुलबुला व्यवहार पसंद नहीं था, जिससे वो असुरक्षित महसूस करने लगे थे। करण के इस बयान पर बरखा ने सफाई देते हुए कहा कि करण ने उन्हें धोखा दिया है और उनके व्यवहार को लेकर जो टिप्पणी है वो सरासर गलत है। नील नितिन मुकेश पिछले काफी समय से पर्दे से दूर हैं, लेकिन अपने करियर के शुरुआती दिनों में ही नील नितिन मुकेश डिजाइनर प्रियंका भाटिया के प्यार में पड़ गए थे। रिपोर्ट्स के अनुसार दोनों ने कुछ समय बाद सगाई भी कर ली। हालांकि उस दौरान नील नितिन मुकेश का करियर कुछ खास नहीं चल रहा था। नील अपने करियर पर अधिक फोकस करना चाहते थे, इसलिए धीरे धीरे वो प्रियंका भाटिया को समय देना बंद कर दिए, जिसकी वजह से इनके रिश्ते के बीच मनमुटाव होने लगा। दोनों के बीच परेशानी इतनी ज्यादा बढ़ गई थी कि दोनों ने अपनी सगाई तोड़ ली। अभिषेक बच्चन और करिश्मा कपूर का रिश्ता टूटने का गहरा असर कपूर खानदान और बच्चन परिवार दोनों पर पड़ा। अभिषेक और करिश्मा ने एक दूसरे को पाँच साल तक का समय दिया और साल दो हज़ार दो में इन दोनों ने अमिताभ बच्चन के साठवें जन्मदिन पर सगाई कर ली थी। लेकिन साल दो हज़ार तीन में इनके रिश्ते में मनमुटाव आया और इन दोनों ने अपनी सगाई तोड़ दी। खबरों के मुताबिक अभिषेक और करिश्मा एक दूसरे से अलग होना चाहते थे, लेकिन उनके अलग होने की वजह बनी उनकी मां। ऐसा कहा जाता है कि जया बच्चन और बबीता कपूर के बीच किसी बात को लेकर कड़वाहट हुई और इसी के चलते अभिषेक और करिश्मा के रिश्ते का अंत हो गया।
बॉलीवुड गपशप में फिलहाल के लिए इतना ही। बॉलीवुड और टीवी से जुड़े बिग न्यूज़ हो या स्टार्स की लाइफस्टाइल, फिल्म इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सी, हर खबर मिलेगी बॉलीवुड गपशप पर। तो फिर धमाकेदार Entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News World India.